रच के हंसाया रच के रुलाया, मैंने दिल खो के इश्क कमाया। और आगे नहीं, क्लास शुरू हो चुकी है। हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और इन्हीं उम्मीदों के साथ आज का सेशन शुरू होता है। सब कुछ बढ़िया चल रहा है तो फिर हम लोग आगे बढ़ें। थोड़ा बहुत कभी कभी गाना वाना गा लिया करिए। हाँ, आगे सभी क्या क्या होने वाला है सबसे पहले मैं स्लाइड में दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। आज मैंने थोड़ी सी तैयारी किया था इस क्लास के पहले, जो कि मैं आपका टाइम बचाऊंगा। और कुछ लोगों ने मेरा गाना भी सुन लिया होगा स्टार्टिंग में, मुझे लगता है शायद सुन लिया होगा। चलो सुन लेना चाहिए, प्रैक्टिस करना चाहिए, जारी रहना चाहिए। कुछ चीजें आज पहले बनी है, देखो स्लाइड पहले बनी होती तो अच्छा रहता है, मजा आता है। क्वेश्चन बहुत सारे हो चुके हैं पहले। कृष्णा, आ, बिट्टू, अलका सिंह, प्रांजल, श्वेता, एके, शिरोमणि शर्मा, अजय, धीरेश, अमर सिंह, पप्पू कुमार राठौर, आ गए हो सभी? हम्म, गाना सुन लिया होगा, ज्यादा हंस रहे हो? क्वेश्चन है सामने पीछे देखो। ये मेरा ना अलार्म का टोन है, रच के हंसाया रच के रुलाया और मैंने दिल खो के इश्क कमाया, और उसने जो कैसे इसके आगे है, मैंने जमी पर चांद बुलाया। देखो तुम कुछ भी कर लो, चांद बुला लो चाहे चांद पे चले जाओ, जिसको जो करना है वो करके रहेगा। गाना तो इसीलिए बना है। चलो फिलहाल ठीक है। तो आज की इंपॉर्टेंट बात ये है, सभी हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लें। ज्वाइन कर लियो तो आगे बढ़ें। देखें पहले सब आए गए ना आए। चांद बुलाने के चक्कर में ही जो आए हैं वो भाग जा रहे हैं। चलिए भैया, मेरी आंख ना बहुत good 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 कुछ हो रही इसमें। ये लक्ष्य बैच का लाइव नंबर 4 है, ठीक है, लाइव नंबर 4 है। तीसरी क्लास में प्रैक्टिस हुआ था, ठीक है। उसके पीछे की क्लास में भी कुछ चीजें पढ़ाई गई थी। पहला अध्याय है अभी ये, सेकंड अध्याय का कुछ चीजें मैंने पढ़ा दिया भले बीच में, लेकिन अभी पहला पढ़ना है।
ये टॉपिक होंगे जो आज पढ़ना है। यहाँ पे लिखा है ना, कमेंट नहीं पढ़ना, सबका कमेंट आ रहा है। चलो, भाज्य अभाज्य, अपवर्तक तथा गुणज, ये चीजें हम लोग पढ़ेंगे। गुणज को इंग्लिश में मल्टीपल बोलते हैं, इसका हिंदी में दूसरा नाम अपवर्त होता है। इसको अपवर्तक, विभाजक या गुणनखंड या इंग्लिश में फैक्टर कहते हैं। आइए बात करते हैं इंपॉर्टेंट, मतलब कि आज ये डिस्टर्ब करके रखी है, पता नहीं क्या है, गड़ रही है, क्या चाहिए इसे। मतलब की बात करो भाई, बिना मतलब की दुनिया भी नहीं चलती है, मतलब से चलती है। देखो सबसे पहले है भाज्य संख्या, फिर है अभाज्य संख्या। इनको इंग्लिश में प्राइम नंबर बोलते हैं, इनको कंपोजिट नंबर कहते हैं। ओके, आपको पता है, आपने सुना होगा प्राइम एंड प्रीमियम चीजें जो कि बिल्कुल लग्जरी होती हैं, अलग होती हैं। चलिए देखिए, ये चीजें आप तब पढ़ सकते हो जब आपको अपवर्तक और विभाजक के बारे में पता हो, है ना, क्योंकि यहां पर पहले अपवर्तक की बात होगी तब इनके बारे में कुछ होगी। तो मैं इनको ऐसे हराई फंदा के छोड़ देता हूं, पहले अपवर्तक पढ़ेंगे, विभाजक, क्योंकि यहां उनका काम लगने वाला है ना। इनको देख लो प्यार से, स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में समझना। इतना मैं छोड़ दिया हूं। हम बात करते हैं अपवर्तक की, क्योंकि सबसे पहले इसका काम लगेगा। इधर लिख लो चच्चा, ए चच्चा के चच्ची रुका हो, अपवर्त। देखिए जैसे किसी का नाम, स्कूल का नाम मान लो पंकज है, घर का नाम मोहित है, हम्म? तो लोग वह बुलाते नहीं है मोहिता, सुना था ओए लड़के, अरे बुलाते नहीं बड़के लोग, बुढ़े लोग, गार्जियन लोग, है ना भाई, गांव देहात के लोग जानते होंगे। कहने का मेरा ये मतलब है कि उसका नाम तो स्कूल में कुछ और है, घर पे कुछ और है, लेकिन लोग बुलाते कुछ और हैं। यानी प्राणी वो एक ही है, उसके नाम ढेर सारे हैं। देखो एमो कौन मोहिता होता है कि नहीं, कौन कौन है? हाँ, वर्तिका वा। और देखो चलो समझो यहाँ पे आगे मतलब की बात समझो। अपवर्त को साथी मेरे इसको कहते हैं गुणज, ये इसका घर का नाम मान लो, आ, इसका एक नाम और है, ए अपवर्तक को गुणज, ठीक है, गुणनखंड। पहले इनके सारे नाम जान लीजिए, कहीं भी अगर इनका यूज होता है तो तुम जान जाओ इन्हीं के बारे में बात हो रही है, ठीक है। अपवर्तक को गुणनखंड भी बोलते हैं, इसको विभाजक भी बोलते हैं, और इसको कुछ औरों बोलते हैं यार। रुको देखने दो कहीं से, चीट चाट करके लिखता हूं, रुको एक मिनट। वह देखो इटी बोल रहा है ना कलुआ, हाँ किसी का कल्लू नाम होता है तो कलुआ रखा देते हैं। और अरे ऐसे नाम बिगाड़ने वाले लोग होते हैं, कहीं कहीं किसी किसी गांव में पैदा हो जाते हैं। एक सेकेंड रुक जा भैया, मतलब सेकेंड नहीं एक मिनट। अरे तुम लोग समझदार हो, ऐसे थोड़े हैं, जमीन से जुड़े हुए लोग हो, है ना। रुके रहो, ए रुक जाना रे चाचा, जाने दो, हटाओ, जो भी और नाम होगा बाद में बताते रहेंगे। अपवर्तक, गुणनखंड, विभाजक, और किसी को याद आ रहा है तो बता दो मुझे, मुझे तो एक दो नाम इसका याद था भैया। एक इंग्लिशियम फैक्टर बोला थे हो, फैक्टर, इसको बोलते हैं मल्टीपल। इनके नमवा ढेर होते हैं, एक आध दो नाम और भी होते हैं, बताएंगे मिलेंगे तो। हाँ, और क्या बोलते हैं? देखो नौटंकी अगर करना का होगा तो नौटंकी सब करेंगे, मतलब के बाद का एको कमेंट नहीं कर रहा है, बताता हूं तुम्हें, रुको नालायकों। चलो देखो, अपवर्तक और विभाजक हम्म या गुणनखंड, ये क्या होते हैं? जैसे एक नंबर ले लिया मैंने, रुक जाना रे भैया, रुका रहा, मान लो मैंने एक छोटका नंबर ले लिया वन फोर फोर्टीन, तो देखो इसके गुणनखंड वन भी होंगे, टू भी होंगे, सेवन भी होंगे, फोर्टीन भी होंगे। कितने लोग समझ गए कि ये इसके गुणनखंड क्यों हैं, कैसे हैं? समझ गए? हाँ ना समझा, रुका फिर सब्र करा, थोड़ा तसल्ली रखा। देखिए जब मैंने कहा कि फोर्टीन का फैक्टर वन है, इसका मतलब ये हुआ कि ये इसको पूर्णतः सेटिस्फाइड कर रहा है, इस महंगाई में इसके सारे खर्चे पूरे कर पा रहा है ये, तभी ये इसके साथ क्या है, इसका फैक्टर है। वन वन जा वन जीरो, वन फोर जा फोर, नीचे शेषफल जीरो आ रहा है तो हम कहेंगे कि ये वन से कंप्लीटली डिवाइड है, ठीक है।
मतलब सारे नखड़े पूरा कर रहा है, ऐसा बोलो। सात दूना ये चौदह, घटाने पर जीरो आया, यानी सेवन भी क्या है, इसका पूर्णतः सेटिस्फाइड कर रहा है, इसका फैक्टर है। लेकिन अगर तुम जबरदस्ती बीच में पांच भी लिख लो घुसा तो क्या होगा, जीरो शेषफल नहीं आएगा, चार आ जाएगा। इसका मतलब ये इसको पूर्णतः सेटिस्फाइड नहीं कर रहा है, इसकी चार इच्छाएं बची रह जा रही, चाहे वो गोलगप्पा वाला हो, पकौड़ा वाला हो, आइसक्रीम वाला हो और एक थी कुल्फी वाली, चार इच्छाएं बच जा रही। तो इच्छाएं कोई सेफ नहीं होनी चाहिए, यानी कोई शेषफल नहीं बचना चाहिए, ठीक है। समझ में आया कुछ कि नहीं? अभी समझोगे, धीरे धीरे समझोगे। चलो देखो, अब इधर देखो, अगर मैंने एक नंबर लिया दूसरा, वो इन्हीं का छोटका भाई है या छोटका बहन मान लो थर्टीन, इनके फैक्टर की बात करेंगे तो वन और थर्टीन होगा बस, और कोई नहीं। लेकिन यार हो क्या रहा है भाई, मेरा दिमाग काम कर रहा है कि नहीं? सही तो बता रहा हूं मैं, सही बता रहा हूं, लेकिन इधर ही गड़बड़ा रहा है। चलो मेरा दिमाग थोड़ा देर ना चरने चला गया था, घास फूस। चलो देखो, तो ये क्या है, इसके फैक्टर हैं, अपवर्तक हैं। सभी समझ गया ना? इधर वाला सही है, कोई दिक्कत नहीं। यानी फोर्टीन का विभाजक भी वन है, अपवर्तक भी वन है, गुणनखंड भी वन है, टू भी वही है, सेवन की भी वही रिश्ता लगता है, और ये भी रिश्ते में जीजा ही लगता है। समझ गए? चले आगे बढ़े। चलो एक दो तीन चार पांच। देखो तुम लोग जागते रहो, मेरी कोशिश ये है। अगला देखो, हाँ अपवर्त की बात करें, अगर हम फोर्टीन के अपवर्त की बात करें, अपवर्त का मतलब होता गुणज। जैसे फोर्टीन का एक प्रकार तुम टेबल मान लो, टेबल आसान भाषा में कहेंगे तो टेबल मान लो। फोर्टीन, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू, फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स। हमका नहीं आता रहा पहाड़ा वाड़ा भैया। अरे कुछ दिन पहले की बात है, आईसीएसई बोर्ड की एक लड़की को मैं ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दिया, कक्षा आठ की थी। अब वो इंग्लिश टू इंग्लिश बोलने लगी। हम कहते हैं ऐसे पढ़ना, चौदह तीन बयालीस, चौदह चौका छप्पन। कहती है क्या बोल रहे हैं सर जी, हमें नहीं पता, इसको ऐसा नहीं बोलते हैं, इसको बोलते हैं फोर्टीन फोर जब फिफ्टी सिक्स। तो मैं उस कक्षा आठ की लड़की से सीखा हूँ ये टेबल इंग्लिश में, समझ रहे हो? सीखने को कहीं भी मिल जाए सीख लेना चाहिए। तो बच्चों से भी कभी कभी सीखने को मिलता है।
ऐसा थोड़ा है कि हम ऊपर से गिरे हैं। चलो देखो, तो फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स। देखो इंग्लिश में पढ़ने के लिए क्या है ना, आपको हिंदी में आना चाहिए और आपका दिमाग एक कदम आगे चलना चाहिए बस। जैसे कहो ना चौदह चौका छप्पन, दिमाग में तुम्हें पता है छप्पन होगा, इंग्लिश में फिफ्टी सिक्स बोलते हैं बोल दो। और चौदह पंचे सत्तर होता है, इंग्लिश में बोलते हैं सेवेंटी तो बोल दो। फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी, समझ रहे हो ना, ऐसे ही। चलो तो ये क्या हो गया, चौदह का ये क्या है, अपवर्त है, यानी गुणज है, मल्टीपल है। दोनों में अंतर समझो भैया। देखो फैक्टर जो हैं ये निश्चित हैं, इनकी संख्या अनंत नहीं है, लेकिन जो अपवर्त है ये अनिश्चित है। कुछ बकलोलन का लग रहा होगा कि नहीं चौदह दहमत एक सौ चालीस पे खत्म हो जाए, नहीं, ये ऐसे ऐसे जाएगा एक सौ चालीस हो जाएगा, ठीक है। चौदह का ग्यारह में गुणा करोगे तो इसके आगे भी बढ़ेगा ये, चौदह ग्राम में एक सौ छप्पन, छप्पन ना यार चौवन हुए भैया, एक सौ चौवन ना, इसके आगे और आगे बढ़ेगा ये, चौवन दस चौसठ अड़सठ एक सौ अड़सठ। यानी हमारा कहने का ये मतलब है जो तुम नहीं समझ रहे हो वो समझो। फैक्टर ऐसे निकालते हैं, जैसे मान लो इसका हम सौ से गुणा कर दें, सॉरी फैक्टर नहीं गुणज, तो ये चौदह सौ भी क्या है, इसका गुणज है। रुक जा यार फंस गया। देखो बतिया खूब रहे हो तुम लोग, सेटिंग कर रहे हो ना। इंटरनेट वाला प्यार बड़ा खतरनाक होता है, कभी कभी ना बेबी के चक्कर में बाबा से मुलाकात हो जाती है, तो सावधान रहो, सतर्क रहो और ये सब ना करो। ये जो लड़की समझ के लड़का बात कर रहा है, लड़का समझ के लड़की बात कर रही ना, ये केवल तुम्हें झूठी तसल्ली दे रहे हैं बस। और इसमें कुछ लोग के गार्जियन भी चैटिंग कर लेते हैं चुप्पे चुप्पे, बचवा जान ही नहीं पाता है। चलो देखो, तो ये 14 का अगर हम 500 से भी गुणा कर दें तो भी इसका फैक्टर बनेगा। अबे फैक्टर नहीं बनेगा, ये बनेगा इधर वाला मल्टीपल, इधर देखे जाओ मल्टीपल बनेगा, ठीक है। तो चौदह पंचे सत्तर और दो जीरो सात हजार। देखो कहने का मतलब ये है मेरे भाई कि जो अपवर्तक होते हैं ये निश्चित होते हैं, किसी भी संख्या के अपवर्तक निश्चित हैं, लेकिन उनके गुणज जो हैं ये निश्चित नहीं है, ये अनंत हो सकते हैं। जैसे इधर बन रहा है ना, सात हजार तक हो गया, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ समझ रहे हो कि नहीं?
आजकल के पेरेंट्स भी बड़े सावधान हो गए हैं, पता है। कभी कभी जैसे हमारे यहाँ अगर टेलीकॉलिंग में मेल बैठ जाते हैं फीमेल की जगह, हाँ मैं pvrstudy से फलाने बात कर रहा हूँ, मम्मी भी बोल रही हैं, अगर कोई लड़की का अगर नाम है बोला हाँ भाई फलानी बोल रही हूँ, हाँ बोल रही बताओ, हालचाल जानने के बाद अच्छा वो तो गई है कॉलेज गई कहीं गई है, मतलब समझ रहे हो कि नहीं? यानी जो जो बताना तुम्हें पूरी बात बता दो, तुम पूरी इच्छा, उसके बाद फिर बताती हूँ मम्मी हूँ कि कौन हूँ, तो इसलिए सावधान रहा करो थोड़ा। चलो तो आगे बढ़े। जैसे दस ले लिया, अब इसके फैक्टर क्या क्या हो सकते हैं? इसके फैक्टर वन टू फाइव टेन, ठीक है। तो सभी समझ गए अपवर्तक क्या होता है, गुणनखंड यानी विभाजक ये क्या है, एक ऐसी संख्या जिससे भाग करने पर जीरो शेषफल आए, वो सभी संख्याएं उस उक्त दी गई संख्या की क्या होती हैं, अपवर्तक होती हैं या गुणनखंड होती हैं या विभाजक होती हैं या अंग्रेजी में बोलते हैं फैक्टर होती हैं। समझ गए? आगे बढ़े। और गुणनखंड क्या है? अरे गुणनखंड को ही तो फैक्टर बोलते हैं दूसरे भाषा में, दूसरे नाम में। अपवर्त को गुणज बोलते हैं, मल्टीपल बोलते हैं, ठीक है। चले इनको देखो, स्क्रीनशॉट लो फट से, चलो स्क्रीनशॉट ले लो, चुप्पे देखना अकेले, कोई देखने ना पाए। इसमें इधर साइड अभ्यास प्रश्न है, थोड़ी सी और सी हम इसका जो है जो चीजें उन्हें क्लियर कर दें, फिर हम अभ्यास प्रश्न में आएंगे। चलो जैसे अगर मैंने ये संख्या लिखा, क्वेश्चन मान लो कि संख्या 20 के कितने अपवर्तक हो सकते हैं बताओ। अपवर्तक का मतलब ये होता है साथी कि इनको जिस जिस गिनती से भाग करें और जीरो शेषफल आए वो अपवर्तक है, ठीक है। और, और का और दूसरा गुणज वाला है। गुणज का मतलब ये होता है कि वो संख्या जो इसकी गुणज होगी 20 की, इससे भाग करने पर जीरो शेषफल आना चाहिए बस। देखो यानी अपवर्तक का मतलब है जो संख्या इसकी अपवर्तक है, जैसे वन है तो ये इससे इसमें भाग किया जाएगा, यानी इससे ये भाग करवाएगा। लेकिन अगर हम इसके विभाजक को छोड़कर अपवर्त की बात करें या गुणज की बात करें तो इसका गुणज अगर 20 है तो इसका मतलब इस 20 से इसमें भाग होगा, और इसका गुणज अगर अगला 40 है, सॉरी इसके पहले वाले में थोड़ा गड़बड़ था, ऐसे होगा, मतलब इधर से इधर को, ठीक है, ऐसे। इसमें भी क्या होगा, इससे समझ में आया? तो संख्या सेम वही है, इधर जो लिखे जा रहे हैं ये इसके गुणज हैं, हम्म, ये क्या है, इसके गुणज हैं 20 के, और जो यहां लिखे जा रहे हैं ये क्या है, ये भैया जो इधरे वाले हैं ये सभी इसके अपवर्तक हैं, यानी विभाजक हैं या गुणनखंड है। इधर क्या है, इधर तो का दिखाता है का का बताई आठ बार, का एक दिमाग का दही बनाया। ये जो पियरके के अंदर घेरा है ना, ये का है, अपवर्त या गुणज है। सभी समझ गए? तो संख्या 20 के कितने अपवर्त संभव हैं बताओ? संख्या 20 के कितने अपवर्त संभव हैं? देखो अपवर्त वहां से बना है, जो होता है ना समापवर्त, सुने आगना है ऐसे, ये एलसीएम का हिस्सा है। समापवर्तक ये एचसीएफ का हिस्सा है। बात करने वाले को मैं ब्लॉक कर रहा हूं, चलो भागो यहां निकल लो, चलो हटो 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 हटो। मोहिनी प्रजापति तुम्हें पांच मिनट के लिए मैंने ब्लॉक किया है। शिवम कुमार बेटा तुमको भी पांच मिनट के लिए। जो जो बात कर रहा है भाग लो यहां से, तुरंत भागो यहां से। ये DELED वाली क्लास तो चल रही है, हम जाग रहे हैं सो रहे हैं, चुपचाप भागो यहाँ बात करने वाले, चलो हटो, चलो हो गया, समझ गए? तो इसके अनंत हैं कितने? पूजा यादव ने सही जवाब दिया है, अनंत। अपवर्त किसी भी संख्या का अनंत होता है, ठीक है। यहां पर हम किसी भी पूर्ण संख्या की बात कर रहे हैं। आगे चले, चलिए संख्या ले लो एक और। ये बताओ कि संख्या छप्पन के अपवर्तक बताओ जल्दी जल्दी, अपवर्तक या विभाजक या गुणनखंड बताओ कितने संभव है, कौन कौन?
बता लिया, चला अब मेन पॉइंट पे आ जाएंगे, बहुत देर नहीं करना है। चलो संख्या 120 के अपवर्तक बताओ। अपवर्तक नहीं, यहाँ पर विभाजक लिख लो, इनका दूसरा नाम लिख ले, घरे वाला विभाजक। जैसे किसी घर का नाम लक्ष्मी हो, स्कूल का नाम आरती हो। प्रांजल को बताओ कभी मंदिर आई हो तो मंदिर आई हो तो बता दो, इनकी जिंदगी में इसी में मतलब जाने वाली है, खत्म। इसके अलावा इनकी लाइफ में कोई टारगेट, कोई उद्देश्य नहीं। चलो मैं इनको ब्लॉक कर दिया, इनकी मंदिर की इच्छा के साथ इनकी सारी इच्छाएं पूरी, इनकी अंतिम इच्छा थी ना वो। चलो तो किससे किसी डिवाइड होगा? वन टू फोर से भी होगा ना ये, और छः से भी होगा है क्या? नहीं, आठ, आठ सते छप्पन, आठ के पहले सात आए चचा। नौ से भी होगा क्या? नहीं होगा। दस ग्यारह बारह तेरह किसी नहीं होगा। अट्ठाईस से भी होगा और छप्पन छप्पन से होगा। ये इनके क्या है फैक्टर है। चौदह से भी होगा। हाँ भैया, ए भाई रुक जाओ भैया, ए रुकना रे दादा, ये इतने ठीक है। एक सौ बीस के, चलो ठीक है, सभी कर लोगे, मुझे पूरा उम्मीद है। एक सौ बीस का फैक्टर वन हो जाएगा, दो तो हो ही जाएगा, तीनों हो जाएगा, चार हो जाएगा बिना किसी शर्म लिहाज के, पांच भी हो जाएगा, छः भी हो जाएगा, सात होगा नहीं, आठ एक कम आठ बचेगा चार, आठ भी हो जाएगा, दस तो हो ही जाएगा, ग्यारह बारह भी हो जाएगा। बहुत फैक्टर है यार एक रे, तो एकदम पूरा धोखेबाज है यार ही। हम्म, कितने फैक्टर हैं एक रे बताओ। सुमित सरकार को मैं परमानेंट ब्लॉक कर दिया हूं बेटा, जिंदगी भर के लिए। चलो और का का होगा? चौदह पंचे सत्तर, चौदह तो होगा नहीं, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस बाईस के आगे देख लेना अपना, बताना मुझे। चलो बीस भी होगा क्या? बीस छक्का एक सौ बीस। हाँ बीस तो होगा ही। बीस के पहले भी कुछ होगा क्या? नहीं जान लो, मोटा मोटा लिख दो, बीस तीस चालीस साठ एक सौ बीस, ये सब तो हो गए करेंगे। तो आइए अब मतलब कि काम कर लेते हैं भाई साहब। चलो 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 फटाक दे आ जाओ, बस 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 होएगा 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 होएगा, सारा काम होएगा, निपटेगा। अबे ये फंस जाता है यार बगलिया में। चलिए देखिए, हाँ तो आप तो मजेदार वाला पढ़ोगे यार, अब तो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाली बात होने वाली है जो तुम सुनना चाहते थे अब तक। अब तो इनकी बात होगी। जो भी स्टूडेंट या स्टूडेंटी पढ़ने आती है ना, जिंदगी में नौकरी भले ना मिले, इन्हीं में से एक जरूर मिल जाता है। सही बात है कि नहीं? सिर्फ मुझको छोड़ के, मुझको नहीं मिला आज तक कोई, पता नहीं का है। देखो मतलब क्या है समझो, वैसे डायरेक्ट थोड़े बता देंगे कि हाँ वही बताएंगे, पहले math वाली कुछ बात आने दो उसमें मिक्सचर करके। देखो अभी तक मैंने पढ़ा था क्या, गुणनखंड। जैसे संख्या 18 ले लिया ना, तो 18 के फैक्टर क्या क्या हैं? 1 है, 2 है, 3 है, 6 है, 9 है और 18 खुद है। ठीक है, यानी इसके फैक्टर देखो तो 5 ठू हैं, 5 ठू, 5। और इनके बड़का भाई को ले लो, समझदार हो चुके हैं, जिंदगी के सारे अनुभव ले चुके हैं, 18 के बाद 19, तो इनके फैक्टर सिर्फ और सिर्फ दो ही हैं बस, एक, एक वो खुद हैं और एक 1 है। समझ रहे हो? यानी पति पत्नी बस, वो नहीं है इसमें। इसमें क्या है, इनको पति मान लो, इनको पत्नी मान लो, तो इसमें वो हैं। और कितने वो हैं भाई, वो की कभी गिनती नहीं होती है। जो लोग समझदार हैं वो जान गए होंगे। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट भी, भी मामला जा चुका था, कोर्ट ने भी कहा है कि पति पत्नी के साथ वो भी संभव है, रह सकती है, कोई दिक्कत नहीं। तो इसमें वो की संख्या कितनी है, 1 2 3 4। मतलब तुम इतना समझ लो कि ऐसी संख्या जिसके सिर्फ 2 फैक्टर होंगे वो अभाज्य होगी, यानी वो संख्या का फैक्टर वो खुद होगी, एक 1 होगी, बाकी कोई नहीं होगी। समझ रहे हो? वो क्या होगी, अभाज्य होगी। और जिनमें ढेर सारे होंगे, मतलब जैसे देखो, जैसे मान लो मैंने संख्या ले लिया 12, अब 12 के फैक्टर 1 है और 12 तो है ही, लेकिन इनके अलावा और भी होंगे तो वो भाज्य होगी।
जैसे देखो इनके क्या है, दो भी है, तीन भी है, चार भी है, छः भी है, बारह भी है। तो सफेद का सफेद का के अलावा पियर का भी पांच ठू है, ठीक है, कितना है, पांच है। तो इनकी कोई लिमिट नहीं होती है, चार पांच छह सात कुछ भी हो सकते हैं, समझ रहे हो ना। हाँ हाँ, दहाई अंक में भी आज तक पहुंच जाते हैं ऐसे लड़के लड़कियां जो छः छः आठ आठ साल से तैयारी कर रहे हैं यही इलाहाबाद प्रयागराज में। ये कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ के अगर गार्जियन देख रहे हैं तो वो भी आप लोग चंद्रशेखर आजाद पार्क यानी कंपनी गार्डन मोतीलाल नेहरू पार्क में रात के चले जाओ साढ़े आठ नौ बजे, नौ बजे तक खुला रहता है, इतना अनुभवी हूं मैं। नौ बजे रात के चले जाओ, वहां जाके देखो क्या क्या होता है, समझ रहे हो। वहां दहाई में रहने वाले होते हैं, एक के दस, समझ रहे हो कि नहीं। अरे वहीं इकट्ठा नहीं मिलेंगे तुम्हें, लेकिन अलग अलग व्यक्ति के साथ तुम अलग अलग को देख सकते हो अलग अलग दिन, ये बोल रहा हूं मैं। चलो तो ये चीजें थी आपके काम की, जिनके पेरेंट्स देख रहे हैं वो समझ लें, सावधान रहें, सतर्क रहें, आपके बच्चे कहाँ जा रहे हैं। देखो मैं शिकायत इसलिए कर रहा हूं कि सावधान हो जाए सब। चलें आगे। तो इसके फैक्टर तेईस के कितना होंगे, वन और ट्वेंटी थ्री। मुझे उम्मीद है कि आप भाज्य अभाज्य सीख गए हैं। कोई डाउट किसी को नहीं ना? ऐसी संख्या जिसके सिर्फ और सिर्फ दो फैक्टर होंगे, दो गुणनखंड या विभाजक होंगे, वो अभाज्य होगी। आगे चले, उनतीस भी इसका ऐसे हो जाएगा। चलो आगे बढ़े, देख लो इसको, स्क्रीनशॉट ले लो फट से। चलो फट से स्क्रीनशॉट लो। आइए तो अब हम क्वेश्चन करवा देते हैं यहाँ पे जो लिख के रखे हैं। भैया बहुत मेहनत से लिखे रहे हो। चलो देखा बतावा फटाफट। क्वेश्चन नंबर पहला जवाब दीजिए। आरती समझ में आ रहा है? आरती राय, वर्तिका, मनीषा, मोहिनी, मोहिनी दक्षवंशी, इतना खतरनाक नाम लिखा के कह रहा तो कहाँ है? मियाँ खलीफा कहाँ से आ गई? नहीं नहीं पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, तुम भी सब कुछ करके फुर्सत पा गई हो। चलो पढ़ो। देखो इधर फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें ए बी सी डी कई ऑप्शन है। अगर सी वाला है तो आप वन सी लिखोगे, अगर डी लिखोगे मतलब डी वाला है तो वन डी, इस तरीके के कमेंट करोगे। ए वाला है तो वन ए।
चलो बहुत अच्छा। निम्न में कौन अभाज्य संख्या नहीं है? इसमें सभी संख्याएं अभाज्य हैं और एक संख्या ऐसी है जो अभाज्य नहीं है। बताओ कौन सी संख्या है जो अभाज्य नहीं है? भाई साहब ये बी वाली है, वन बी सही है। देखो कोशिश नहीं कर रहे हो तुम लोग, बेमानी ना करो। चलो बताओ अगला। सेकंड में अगर बी सही है तो टू बी लिखोगे, ए सही है तो टू ए। वर्तिका सिंह नुपुर, अखिलेश कुमार। चल मेरे भाई, कह रहा है कि निम्न में सबसे छोटी अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या भैया ऐसी संख्या जिसके कम से कम, कम से कम नहीं सिर्फ और सिर्फ दो ही फैक्टर हो, एक तो वन हो और एक वो संख्या खुद हो, ठीक है। तो अगर तुम वन के बारे में लोगे तो इसके फैक्टर वन तो है लेकिन इसका गवाह दूसरा नहीं है, तो ये वन जो है ना भाज्य है ना अभाज्य है, याद रखना, ठीक है। यानी इसके लिए मिनिमम दो फैक्टर होना चाहिए अभाज्य के लिए, एक तो वो संख्या खुद हो, बाकी एक कोई और संख्या हो, तो ये खुद भी वही हो जाएगी और वन भी वही हो जाएगी, ऐसा संभव नहीं होगा। समझ रहे हो कि नहीं? कोर्ट मैरिज वाले से पूछो, उनके लिए गवाही लगते हैं दो तीन ठी, अब वो गवाही खुद अपनी नहीं दे सकते हैं, उसके लिए उनको ले जाना पड़ता है साथी लोग को। देखो समझो यहाँ पे क्या वन ना भाज्य है ना अभाज्य है। अब अगर भाज्य संख्या की बात करें सबसे छोटी तो फोर है, टू में सी सही है। अगला में जवाब दो तीन में, निम्नलिखित में से सबसे बड़ी अभाज्य संख्या कौन सी है बताओ? सबसे बड़ी अभाज्य संख्या बताओ। हाँ बहुत अच्छा भैया, वेरी गुड अनंत। तीन में डी। अभाज्य संख्या सबसे बड़ी कोई भी संभव नहीं है, सब बड़ी से बड़ी हैं। जैसे इस दुनिया देश में ना हम तुमसे ज्ञानी तुम हमसे ज्ञानी, वैसे कोई किसी से ज्यादा बड़ा ज्ञानी नहीं है, बहुत अनंत ज्ञानी वाले पड़े हैं। फोर नंबर सवाल में जवाब दीजिए। चार नंबर में कह रहा है कि तीस के कितने गुणज संभव हैं, इनमें एक आठ गुणज दिया भी है, क्या वो संभव है? चार में बताओ।
तीस के गुणज जो संभव है वो सात हैं, ई वाला सही है। चार में ई बोल सकते हो। देखो पढ़ने के बाद अभ्यास प्रश्न रेडी होना चाहिए। आज था ना कुछ क्वेश्चन। प्रियंका पटेल जी कमेंट आ रहा है आपका। सत्तर से नब्बे के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? सत्तर से नब्बे के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं बताओ। हाँ सोच के बताओ। इकहत्तर, बहत्तर तो होगा नहीं, तिहत्तर भी होगा क्या अभाज्य? देखो एक बार। पचहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर होगा नहीं, उन्यासी भी होगा शायद। अस्सी, इक्यासी, बयासी, तिरासी भी होगा क्या? देखो एक नजर में। हमारे समझ से तो भैया ये नहीं है पांठी। एक बार देख लो एक नजर, इनमें एक आठी ऐसी भी होगी जो भाज्य भी हो जाए। देखो तो। ओ सत्तर से नब्बे लिखा है, एक बार देख लो एक नजर से। अभाज्य संख्या के कितने गुणनखंड होते हैं बताओ? छह में, छह में बताओ। अगर छह में पांच अब गुणनखंड होते हैं तो तुम लिख दो पांच, ऐसे पाँच, छह कमा पाँच। तो का नहीं मजा आवती है तो ऐसे ले लेना, ऑप्शन में ले लेना। पाँच, दो, तीन, एक। चलो ऑप्शन बताओ। बहुत अच्छा। अभाज्य संख्या के गुणनखंड दो होते हैं। किसी संख्या के तीन अपवर्तक हैं तो संख्या भाज्य अभाज्य होगी या इनमें से कोई नहीं होगी? बताइए जनाब, जवाब दीजिए। हाँ। अगर तीन है तो संख्या भाज्य होगी, कंपोजिट नंबर होगी, कंपोजिट नंबर होगी। तो इन्हीं बातों के साथ आज का कहानी एंड होती है। चलते चलते याद रखना कि अगर आप फ्री पढ़ना चाहते हो और डेली पढ़ना चाहते हो तो भैया बाबू सब ही हमें ना टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि सारी क्लास का लिंक इन्फॉर्मेशन सब इसी पे मिलता है। व्हाट्सएप पे डेली हम शेयर नहीं कर पाते हैं। तो अगर फ्री पढ़ना है, हर दिन पढ़ना है तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें, भूलें नहीं।